हेलो दोस्तो स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इलेक्टिकल हब में दोस्तो आज की जो वीडियो होने वाली है ये है लो प्रेसर स्विच आरो में दोस्तो आपने देखा होगा कि किसी किसी आरो में आपको लो प्रेसर स्विच भी देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आप सीखेंगे कि यह low pressure switch काम कैसे करता है यह हमारे आरोपे क्यों लगा होता है अगर यह खराब हो जाए तो हमारे आरोपे क्या fault आएगा तो यहाँ पर हम इन चीजों को यहाँ पर सीखेंगे step by step तो वीडियो में बने रहें अगर दोस्तो वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को like और चैनल को subscribe कर देना साथ में बेल आइकन का button दबा देना जिससे होगा क्या मेरे आने वाली वीडियो की notification आपको मिल जाएंगे क्योंकि मैं ऐसे ही electronics related वीडियो अपलोट करते रहता हूँ जिससे आप up to date रहेंगे दोस्तो इससे पहले मैंने काफी RO repairing के बारे में वीडियो अपलोट करी हुई है आप मेरे चैनल में जा करके देख सकते हैं और वहाँ से कुछ न कुछ सीख सकते हैं तो मैंने इस में pressure switch के बारे में बना रहा हूँ इससे अगली वीडियो भी मैं और topic पर बनाऊँगा मैं RO का एक एक topic ले ले रहा हूँ और उसी इस related वीडियो बना रहा हूँ ताकि अगर मैं पूरा RO एक बार cover करूँगा तो आपके cover नहीं होगा अगर आप RO का काम सीख रहे हैं वीडियो में बने रहे 100% आप इन चीजों को जब आप अच्छे तरीके से समझ जाएंगे चाहे वो हमारे filter हो या FR हो motor है, membrane है कि work कैसे करती है तो आपको RO repairing में काफी मदद मिलेगी काफी सायता मिल जाती है तो यहाँ पे जो आज की वीडियो होने वाली है वो है low pressure switch यहाँ पे देख सकते हैं अलग-अलग angle से यहाँ पे low pressure switch को दिखाया गया है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यह low pressure switch काम कैसे करता है तो यहाँ पे पहले समझ लें इसमें जो हमारा pipe का connection होता है किसी-किसी में दो भी होते हैं किसी में एक होता है इसमें यहां पर हमारा पाइप का कनेक्शन होता है इस जगे में और किसी में दो भी होता है यहां से जाता है और यहां से निकलता है तो इसमें सिंगल कनेक्शन है और यहां पर देख सकते हैं यहां पर हमारे करंट यहां पर देख सकते हैं यहां पर देख करते हैं उसको हम समझते हैं तो जब भी हमारा यह क्या होता है हमारा लो प्रेसर स्विच होता है यानि अगर लो प्रेसर होगा तो उसको यह सेंस करेगा अब उस सेंस कैसे करेगा उसके वारे हम यहां पर समझते हैं अगर इसमें दोस्तों ऐसी पत्ती होती है जैसे यह दोनो जब इसके साथ टच होगी तो हमारा क्या होगा आरो ओन हो जाएगा यह जो पत्तियां है यह आरो को ओन करवाती है तो यह आरो हमारा ओन हो जाएगा और उसके पाद हमारी working condition चालू हो जाएगी आरो चलना सुरू जाएगा लेकिन यहां पर problem कब आती है कि जब हमारा यह पत् आता हूं एक मिनट यह इसके अंदर ऐसे पत्ति लगी होती है लेकिन पानी का प्रेसर यहां पर सईसे नहीं आ पाता है तो यह पत्ति हमारी सौट नहीं हो पाती है जिससे हमारा आरो नहीं चलता है तो यहां पर इसलिए इसे कहते हैं low pressure switch यानि हमारा आरो यह से करता है कि पानी का प्रेसर इतना नहीं है कि जिससे आरो चल सके और आरो का सर्किट हमारा ओन नहीं हो पाता है इसलिए हम किसी किसी आरो में आपने देखा होगा कि यह low pressure switch लगा होगा होता है तो यहां पर यह का connection कैसे होता है उसके बारे में यहां पर डिसकुस करेंगे और कहां पर तो दोस्तों यहां पर समझते हैं कि जब भी आप low pressure switch को यूज करें तो आपको क्या चाहिए होगा एक तो आपको low pressure switch चाहिए होगा और एक T चाहिए होगी अगर यह दोनों होंगे तो आपका यह connection हो जाएगा यहां पर यह देख सकते हैं यह हमारी T है यहां पर दो हमारे थिंबल हैं जो कि इसके साथ अटेच होंगे और साथ में एक टीवी आई है यहाँ पर देख सकते हैं तो अब हम इसका connection कहाँ पर करेंगे उसके बारे हम डिसक्स करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर sediment filter है यहाँ पर sediment filter है यहाँ से इस पर in होता है यहाँ से out होता है उसके बाद हमारा देख सकते हैं carbon filter है pre carbon filter है फिर उसके बाद sediment से carbon filter पर जाता है और carbon filter से निकल करके आगे हमारा SV solo net valve पर यह जाता है SV पर यह चले जाता है उसके बाद motor में जाता है और भी filter लगे हैं तो उन पर जाता है तो हम इसको कहां पर लगाएंगे pressure switch को तो यहां पर हमारा ये है तो दोस्तों यहां पर होगा क्या अगर आप pressure switch को यहां पर T लगा दिंगे suppose करो आपने यहां पर T लगा दिये T लगा करके इसमें डाल दिया तो आप यहां पर भी pressure switch को लगा सकते हैं और अगर यहां पर नहीं तो यहां पर आप T लगा करके इसके साथ लगा सकते हैं तो यहां पर भी add कर सकते हैं तो आपके लिए best add यह कहां पर हो सकता है उसके बारे में बताऊँगा. दोनों जगे लग सकता है ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर नी लगा सकते या यहाँ पर लगा सकते हैं, दोनों मैं से कहीं भी लगा सकते हैं. तो मैं यहाँ पर कुछ आपको बताता हूँ, आपको खुद decide करना पड़ेगा कि pressure switch आपने इस जगे पर T लगा करके ऐसे लगाना है या pressure switch यहाँ पर को T लगा करके ऐसे लगाना है तो यहाँ पर समझो, अब pressure switch का pressure इस पर कब कम आएगा जब हमारा कोई filter ब्लॉक हो जाएगा पानी वो कम चानना शुरू करेगा तो वहाँ पर हमारा काम आएगा तो यहाँ पर अगर हम suppose करो यहाँ पर pressure switch को लगाते हैं यहाँ पर T लगा दिंगे और pressure switch को हम यहाँ पर लगाते हैं तो होगा क्या जैसी हमारा इस यह वाला filter अगर ठीक होगा यहाँ से पानी हमारा आगे बढ़ेगा उसके बाद इस filter से आगे निकलेगा उसके बाद इस filter से जब निकलेगा अगर इस पानी का pressure सही होगा जिससे हमारा pressure switch on हो जाए तो अगर pressure switch on हो जाता तो आरो हमारा run करेगा लेकिन अगर ये filter block है इससे पानी बहुत कमा रहा है तो यहां से यह इसमें भी पानी जा रहा है और यहां से हमारा pressure switch में भी जा रहा है तो pressure switch अगर इसका pressure high होगा कि इसको on करवा सके तो हमारा arrow on होगा नबरना नहीं होगा तो उस case में आप क्या समझ सकते हो या तो हमारा यवाला फिल्टर खराब है या हमारा यवाला फिल्टर खराब है दोनों मैंसे कोई एक फिल्टर खराब है अगर प्रेसर सुच की प्रोबलम है तो इसको आप कैसे चेक करेंगे कि प्रेसर सुच की ही प्रोबलम है तो simply आपने करना क्या है जो इसकी यवाली पत्तिय हैं ये इन दोनों की थिंबल निकाल करके इन दोनों को आपस में सौट कर देना है तो आपका आरोज चलने लग जाएगा तो इसका मतलब यह है कि हमारा प्रेसर सुच का फॉल्ट है और यहां पे हमारा कोई फिल्टर ब्लो रहा है हलका हलका जिस कारण हमें प्रेसर पूरा मिल नहीं पा रहा है और सेकंड चीज अगर आप फिल्टर को यहां पे यूज करते हैं एक मिनट अगर आप टी यहां पे लगाते हैं और यहां से इसके साथ connect करते हैं SB तो आपकी जब on होगी तभी पानी आगे जाएगा वरना SB तक पानी रुख जाएगा उसके बाद पानी आपका यहां से जाएगा यहां से जाएगा यहां से आगे बढ़ेगा SB पर रुख जाएगा जब pressure switch पर current जाएगा pressure जाएगा pressure switch on होगा उसके बाद SB से आगे पानी जाएगा वरना नहीं जाएगा अगर आप यहां पर T लगाते हैं तो क्या होगा आपका अब आपको यहां पर तीन फिल्टरों का यहां पर verification करना पड़ेगा कि कौन छा filter हमारा block है यानि pressure switch आपको तीन फिल्टरों के indication बता सकता है उसमा आपका एक मिनट ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है यानि pre filter भी हो सकता है carbon भी हो सकता है sediment filter भी हो सकता है ये तीन फिल्टर आपके हो सकते हैं जिने हम primary filter भी कह सकते हैं तो हम जो primary filter होते हैं उनको यहाँ पर चेक करेंगे अगर हमारा आरो अन नहीं होता है तो हमारी pressure switch का problem हो सकता है और इसके जब हम थिंबल निकालेंगे यह थिंबलों को इन दोनों को जब हम आपस में sort करेंगे तो आरो हमारा चलने लगेगा as we valve on हो जाएगी motor on हो जाएगी और यह हमारा run करेगा तो इसका मतलब यह है कि pressure switch हमारा खराब है उसके बाद क्या करेंगे हम simply यहाँ पर से इस pipe को निकालेंगे और उसके बाद पानी जो आएगा उसका pressure देखेंगे अगर बहुत कं काम आ रहा है तो उस case में आप देख सकते हैं कि filter साप करके काम बन जाता है या change करने पड़ते हैं तो आप वहाँ पर साप करना है तो आपका pressure आ जाएगा जिससे आपका pressure switch on हो जाएगा लेकिन pressure switch को check करने से पहले आप इस तरीके से भी check कर सकते हैं कि यहाँ पर जो inlet उड़ता है इस pipe को हटा करके यहाँ से हटा करके इस pipe को सीधा यहाँ पर डाल दें pressure switch पर तो आपका आरो ओन हो जाना चाहिए इसका मतलब यह है कि हमारा pressure switch सही है यानि pressure switch हमारा यहाँ पर सही है बस पानी का pressure नहीं आ रहा है अगर आपका यहाँ पर मैं से काट देता हूँ अगर आपका input पर जो line जा रही है यह pipe आपने यहाँ से जोड़ के इसके साथ connect करा लेकिन आरो हमारा on नहीं होता है तो इसका मतलब यह है कि हमारा pressure switch यहाँ पर खराब हो चुका है तो यहाँ पर हमें नया pressure switch लगा सकते हैं इस तरीके से आप अपने आरो पर या जो भी आप कहीं repair करने जाते हैं तो pressure switch को समझ के उसको काफी अच्छे तरीके से काम मैं ले सकते हैं और कहां पर लगाने की बात है वह भी मैंने आपको समझा भी है या तो आप यहाँ पर यहां से लगाते हैं या प raft यह लगता है कुछ इस तरीके से यहां पर ए ABC पर जाता है यह अब यहां से ले सकते है तो दोनों जगे से आप pressure switch को लगा सकते हैं बस यह है, जब आपका pressure switch on नी होगा तो आपको decide करना है कि आपका pressure switch यहाँ पर लगा है यहाँ पर लगा है, उस हिसाफ से आप उन filter को क्या करेंगे, check करेंगे, कि हमारे एक filter check करना है, दो check करने या तीनों check करने, बस यहाँ पर यह फरक है, अब यहाँ पर रही बात, अगर आपका प्रेसर कभी-कभी होता है क्या दोस्तों हमारा टैंक कम हाइड में होता है कम हाइड में होने के कारण भी हमारा प्रेसर स्विच अन नहीं हो पाता है तो उस केस में सिंपल ही हमने करना क्या होता है प्रेसर स्विच को हटाना होता है तो सिंपल ही आपको करना क्या है प तो उनों सिरे आपस में एक दूसरे में फसादें और आपका pressure switch क्या हो जाएगा ये उसके बाद आपका आरो चलने लगेगा तो यहां पर आप simply सीख गए होंगे कि pressure switch हमारा चू लगा होता है किस तरीके से काम करता है और कहां पर इसका यूज होता और इसके खराब होने से क्या fault आते हैं इसके साई होने पर क्या fault आते हैं filter बोलोग हो जाएगा तो pressure switch को कैसे find out करेंगे जब pressure switch खराब हो जाएगा तो filter खराब है pressure switch खराब है उसमें भी हम कैसे पकड़ सकते हैं अगर हमारा RO on नहीं हो रहा है तो लेकिन अगर आप pressure switch कि ये thim और वीडियो बनाते ही जा रहा हूं हर दिन एक एक टॉपिक लेके चल रहा हूं आप चैनल में बने रहें और यहां से आरो का काफी अच्छे तरीके से काम को आप सीख सकते हैं हर एक पार्ट से को सीखने के बाद किसी भी चीज की रिपैरिंग सीखना बड़ा आसान हो जाता है एक बार मां अगर आप सब चीज सीखेंगे तो उसमें बहुत टप हो जाता है लेकिन हर पार्ट से के बारे में हम डिटियल समझेंगे तो उसके बाद क्या होगा आरोमा आप एक अच्छे टेकनीशियन बन सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए इता ही मिलते हैं अगली वी आना और चैनल में नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना